चलिए स्टूडेंट हम लोग Question no. 8 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question no. 8 में क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। एक माली के पास 1000 पौधे हैं, इन पौधों को वह इस प्रकार लगाना चाहता है कि पंक्तियों की संख्या और कॉलमों की संख्या समान रहे। समझिए भाई, कोई माली है और इसके पास कितने पौधे हैं, 1000 पौधे हैं, लेकिन वो कुछ इसको इस तरीके से लगाना चाहता है कि ये जो पंक्तियों की संख्या है, देखिए जो पंक्तियों की संख्या समझिए, ये हमारी पंक्ति बन रही है, ये जो पंक्तियों की संख्या है वो समान रहे कॉलमों की संख्या के, जितनी पंक्ति है उतने कॉलम। तो देख लीजिए 1 2 3 4 5 6 पंक्ति, और इसी तरीके से हम कॉलम भी बना देते हैं। देखिए ऐसे समझिए हमारे पास एक पंक्ति हो जाएगी, एक कॉलम हो जाएगा, कुछ इस तरीके से होंगे। यानी कि पंक्ति की संख्या अगर x है, कॉलम की संख्या x है, और टोटल पौधे कितने हैं, 100, 1000 पौधे। तो इन्हीं पौधों को लगाना है, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर का मान क्या हो जाएगा, 1000, और हमें x का मान निकालना है, ठीक है। तो x कैसे निकलेगा, इसका वर्गमूल। अब यहाँ से आप देख सकते हैं ये जो हमारा 1000 है परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो इसमें देखिए और भी क्या कहा जा रहा है, इसके लिए कम से कम पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए जिसकी उसे आवश्यकता हो। 1000 तो पौधे थे उसके पास, लेकिन जब वो कुछ इस तरीके से लगाना चाह रहा है कि जितनी पंक्ति उतने कॉलम हो, तो उसके लिए उस माली को इसमें और कम से कम कितने पौधे जोड़ने पड़ेंगे, हमसे ये बात पूछा जा रहा है। तो चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो सबसे पहला हमारा जो काम होगा क्या होगा, ये जो 1000 है इसका हम लोग क्या निकालेंगे, इसका हम लोग वर्गमूल निकालते हैं। तो चलिए हम लोग इसका वर्गमूल निकालते हैं। तो कितनी बार जाएगा, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, यहाँ पर आप 9 लिख दीजिए, यहाँ पर 3 इसमें ऐड करेंगे तो 10 में से 9 घटाएंगे क्या हो जाएगा, 1, 3 में 3 जोड़ देंगे 6, और यहाँ पर ये दो जीरो क्या आ जाएगा नीचे। अब हमारा कितनी बार जाएगा बताइए, दो बार लेकर के जाएंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, एक ही बार जाएगा। तो 61 को 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर 61 आ गया। अब देखिए 10 में से हमने 1 घटाया तो 9 आ गया, और यहाँ पर 9 में से हमने 6 घटाया 3। अब ये क्या दिखा रहा है, ये जो 1000 है वो 31 के स्क्वायर से क्या है, बड़ा है। इसके कहने का मतलब है जो 31 का स्क्वायर है वो छोटा है किससे, 1000 से। तो जब 31 का स्क्वायर 1000 से कम है तो हम लोग इसके आगे वाले पर चलेंगे 32 के स्क्वायर पर, और जो हमारा 32 का स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है, 1024 के। अब जो माली है उसे कितने पौधे की आवश्यकता होगी हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए इकतीस के बाद अगर हम लोग परफेक्ट स्क्वायर की बात करें, देखिए इकतीस के बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या है, बत्तीस, और बत्तीस का हमने स्क्वायर किया तो क्या आ गया, एक हज़ार चौबीस। अब यहाँ से उसे आवश्यक जो पौधे की संख्या लिख लीजिए, आवश्यक पौधे की संख्या, पौधे की संख्या क्या हो जाएगी, देखिए एक हज़ार चौबीस में से एक हज़ार को घटा देंगे, एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार तो उसके पास था, लेकिन आवश्यकता कितने की, एक हज़ार चौबीस की, तो एक हज़ार चौबीस में से एक हज़ार को घटा देंगे और जो भी हमारे पास आएगा वही क्या हो जाएगा, आवश्यक पौधों की संख्या। तो यहाँ पर एक हज़ार चौबीस में से एक हज़ार को घटाएंगे तो चौबीस आ जाएगा। और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। तो लिख दीजिए, उसे आवश्यक जो पौधों की संख्या है वो क्या है, चौबीस पौधे उसे और चाहिए। तो स्टूडेंट इस तरीके से देख सकते हैं, ये जो हमारा क्वेश्चन है हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.